Hello dear friends, welcome to Exam Guru ji. तो आज हम आपके लिए उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन का जेई का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर लेके आए हैं। ये हमारा फर्स्ट पार्ट रहेगा क्योंकि आपको पता है कि जो उत्तर प्रदेश का पावर कॉरपोरेशन का जो एग्ज़ाम हुआ था जेई का, उसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन जो थे वो टेक्निकल के थे। तो डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको पता है कि बहुत ही लंबी वीडियो बन सकती है, दो घंटे की। तो हम इसको दो पार्ट में बना रहे हैं, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव। और जो न्यूमेरिकल बहुत ही लेंथी न्यूमेरिकल होगी उनको हम यहाँ पे सॉल्व नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको भी पता है कि हमारी स्क्रीन कैसी है, हमारा सिस्टम कैसा है। तो जो कम फॉर्मूले के न्यूमेरिकल है हम उनको ही सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो यहाँ पर हमारा टेक्निकल सेक्शन दिया नहीं दिया गया है, यहाँ पर सिर्फ हमारा जो है साइंस वगैरह के भी क्वेश्चन इंक्लूड हैं, तो हम इनको नहीं करेंगे। हम सिर्फ सिंपली चलते हैं अपने टेक्निकल क्वेश्चन की ओर। सो टेक्निकल क्वेश्चन जो हैं वो कहाँ से शुरू हैं ये हमें देखना पड़ेगा। जिसने भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन जो हैं वो दिए गए हैं। हाँ, यहाँ से हमारे टेक्निकल क्वेश्चन जो है वो शुरू होते हैं। तो देखिए जो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था वो क्या था, for a beam carrying carry a uniformly distributed load throughout its length, in which of the following configuration will the strain energy be maximum? Cantilever में होगी, बीम में, फिक्स बीम में, सिंपली सपोर्टेड में या फिर प्रोपेलर कैंटिलीवर में, किसमें आपकी स्ट्रेन एनर्जी मैक्सिमम होगी? तो वैसे यहाँ पर आंसर तो दिया ही है, लेकिन फिर भी आपको पता होना ज़रूरी है कि भाई स्ट्रेन एनर्जी जो होती है वो क्या होती है, वो किस में मैक्सिमम होती है, तो ये इम्पोर्टेंट चीज़ें हो जाती है। तो स्ट्रेन एनर्जी जो होती है वो मैक्सिमम होती है कैंटिलीवर के केसेस में। अगर हमारा मूवमेंट जो है वो भी हाई है, मैक्सिमम मूवमेंट जो होता है वो भी हाई है, तो हमारी जो स्ट्रेन एनर्जी होगी वो भी हाई होती है। तो इसलिए ऑप्शन ये वाला कैंटिलीवर हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगर आप मैक्सिमम मोमेंट की बात करेंगे कैंटिलीवर के केसेस में तो वो होता है W L square divide by two. अगर आप फिक्स बीम की बात करेंगे तो उसके लिए W L square divide by twelve होता है। अगर आप सिंपली सपोर्टेड बीम की बात करेंगे मोमेंट की तो W L square divide by eight. अगर हम यहाँ पे प्रोपेलर कैंटिलीवर की बात करेंगे तो इसके लिए जो मोमेंट होता है वो भी W L square divide by eight ही होता है। सिंपली सपोर्टेड एंड कैंटिलीवर दोनों के लिए जो मोमेंट होता है वो W L square divide by eight ही होता है। सिर्फ कैंटिलीवर एंड ये जो होता है फिक्स के लिए, इनके लिए मोमेंट अलग-अलग है। तो मैक्सिमम मोमेंट अगर आपका हाई है तो आपकी स्ट्रेन एनर्जी भी हाई ही होती है। तो इसको आप अच्छी तरह से देख लीजिए। उसके बाद अगला जो क्वेश्चन है dimensionless group form in the, तो ये देख लीजिए, इसका आंसर ये वाला होगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, which one of the following represent the specific speed of turbine. Specific speed जो होती है टरबाइन की वो कौन रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पर क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन में हमारा। तो स्पेसिफिक स्पीड जो होती है उसको आप एन एस से डिनोट करते हैं, वो होती है N under root P divide by H का पाँच बटे आठ। तो ये होती है स्पेसिफिक स्पीड। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर रहेगा वो कौन सा रहेगा, वो यही रहेगा, ऑप्शन वन ही रहेगा। तो जो स्पेसिफिक स्पीड होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है टरबाइन के लिए। आपको पता है कि सबसे कम जो स्पेसिफिक स्पीड होती है वो पेल्टन व्हील की जो टरबाइन होती है उसमें आपको देखने को मिलती है। सबसे ज़्यादा जो होती है हाई स्पेसिफिक स्पीड जो होती है वो आपको कपलाइन और प्रोपेलर टरबाइन जो होती है उसमें देखने को मिलती है, क्योंकि इसकी जो स्पीड होती है वो 250 मीटर से ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ आप याद रखिए, हाई कपलान में होती है, सबसे कम जो होती है वो पेल्टन व्हील की टरबाइन में होती है स्पेसिफिक स्पीड। तो ये दोनों भी आप अच्छी तरह से देख लीजिए। अब अगला क्वेश्चन देखिए, if the blade angle at the outlet the maximum hydraulic efficiency of idle impulse is, तो वो होती है one plus cos theta divide by two. Option यही हमारा आंसर हो जाएगा, one plus cos theta divide by two. ये जो होती है वो डाया होता है, तो ये देख लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। अगला देखिए, the ratio of elongation of conical bar due to its own weight and that of prismatic bar of same length is. So देखिए जो इलोंगेशन होती है कॉनिकल बार के लिए, कॉनिकल बार जो होती है ड्यू टू सेल्फ वेट की वजह से, इट्स ओन वेट की वजह से, ये आपको पता होनी चाहिए कि क्या होती है, तो वो होती है gamma L square divide by six E होती है। ये कॉनिकल के लिए होती है। अगर आप प्रिज्मेटिक कंपास की बात करेंगे सेम लेंथ के लिए या फिर उसके ओन वेट के लिए, इलोंगेशन जो होती है वो होती है gamma L square over टू ई होती है। सिक्स ई तो कोनिकल के लिए होती है एंड टू ई जो होती है वो प्रिज्मेटिक के लिए होती है। तो इन दोनों का रेशो पूछा गया है हमसे। रेशो आप करते हैं यहाँ पर तो हमारे पास gamma L square, gamma L square से गामा एल स्क्वायर कट, कट हो सकता है, ई से ई कट हो गया तो यहाँ पर तीन ऐसे हो सकता है, तो एक बटे तीन हमारे पास आंसर हो सकता है। ऐसे एक बटे तीन हमारे पास आंसर ये आ गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, in a wet soil mass air occupies एक बटे six of its volume and water occupies एक बटे तीन of its volume, the void ratio of the soil sample is. Void ratio कितना होगा? तो वॉइड रेशो हमारे पास जो होगा वो कितना होगा, वो एक होना चाहिए। यही हमारा इस क्वेश्चन में आंसर है। वॉइड रेशो आपको पता है कि फाइंड आउट कर सकते हैं पोरोसिटी से, आप, आपको पता ही है। अगला देखिए, the reading taken on a station by level. जो रीडिंग ली जाती है स्टेशन पर बाय लेवल के द्वारा, हुज एलिवेशन is known, उसकी एलिवेशन हमें पता है, उसको आप बैक साइड के नाम से जानते हैं, बैक साइड के नाम से जाना जाता है। भाई यहाँ से तो क्वेश्चन पूछा ही गया है, लेकिन यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। फोर साइड जो होती है जिसको आप एफ एस से डिनोट कर सकते हैं, बैक साइड जो होती है उसको बी एस से डिनोट कर सकते हैं। तो फोर साइड जो होती है एक लास्ट रीडिंग जो होती है, अगर आप इंस्ट्रूमेंट चेंज करना चाहते हैं, चेंज करने से पहले जो लास्ट रीडिंग ली जाती है उसको फोर्थ साइड के नाम से जाना जाता है। तो इसको भी आप याद रखिए। बैक साइड जो होती है ये फर्स्ट रीडिंग होती है, तो इसका जो हमें एलिवेशन होता है, इनके रिड्यूस्ड लेवल जो होता है वो पता होता है, तो ये भी आपको पता होना ज़रूरी है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिए, the percentage of fresh water available as polar ice glaciers compare to total fresh water is. ये क्वेश्चन जो है वाटर सप्लाई से पूछा गया है। आपको पता है कि वाटर सप्लाई इंजीनियरिंग हम करते हैं, वैसे ये क्वेश्चन जो है जीके से भी संबंध रखता है। तो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। तो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप अर्थ की बात करेंगे तो उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। दो पार्ट में कैसे? एक फ्रेश वाटर होता है जिसका परसेंटेज होता है फ्रेश वाटर का 2.5% होता है। दूसरा होता है सोल सोल्ट वाला पानी। तो सोल्ट वाला पानी जो होता है उसका परसेंटेज जो होता है 97.4% सोल्ट वाले पानी का परसेंटेज है हमारी अर्थ पर। और फ्रेश वाटर का कितना है? ढाई परसेंट है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो फ्रेश वाटर से ही पूछा गया है। तो फ्रेश वाटर को अगेन हमने क्या किया है, उसको चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। चार पार्ट उसमें आता है हमारा आइस एंड ग्लेशियर।
आइस एंड ग्लेशियर के द्वारा जो पानी है उसका परसेंटेज 68.7% है। यही हमसे क्वेश्चन में पूछा गया तो इसलिए हमारा यही आंसर हो जाएगा। उसमें हमारा फ्रेश वाटर में ग्राउंड वाटर भी आता है। ग्राउंड वाटर के परसेंटेज की बात करेंगे तो 30.1% है। उसके बाद हम अगर आप सरफेस वाटर की बात करेंगे, सरफेस वाटर जो होता है उसका 0.3% ये सरफेस वाटर है एंड अदर जो है, अदर, अदर जो पानी है उसका 0.9% है। तो फ्रेश वाटर को चार पार्ट में डिवाइड किया तो हमसे यही पूछा गया था, तो हमारा आंसर ये देख लीजिए 68.7। वैसे यहाँ पे 69.61 दिया गया है, लेकिन कोई बात नहीं, हमारा आंसर एक्चुअल आंसर ये होगा। तो ये चीज़ भी आपको अच्छी तरह से पता होनी जरूरी है। अगला देखिए, by approximately method the computation of an component at the time of sudden drawdown condition the weight is consider. जो वेट कंसिडर किया जाता है वो होता है सैचुरेटेड यूनिट वेट। भाई आंसर ये होगा सैचुरेटेड यूनिट वेट, ये नहीं होगा, ये बोर्ड वालों ने गलत ऑप्शन इसको बता दिया है, तो हमारा आंसर ये होगा। तो भाई क्वेश्चन लगाने का यही फ़ायदा है कि भाई थोड़े बहुत क्वेश्चन अगर गलत भी हैं तो उसको आप ठीक कर सकते हैं। सो, अगला यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, तो एक्सेप्टेबल नॉइज लेवल जो होता है बैंक और बिग ऑफिसेस के लिए वो क्या होता है एक्सेप्टेबल। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वो 50 से 60 डेसिबल होता है, यही हमारा करेक्ट आंसर होगा। 50 से 60 जो होता है वो बिग ऑफिसेज बैंक वगैरह के लिए होता है। तो इसको भी आप अच्छी तरह से देख लीजिए। ये क्वेश्चन जो है एक्सेप्टेबल नॉइज़ वाला, ये बहुत ही मैंने कई जगह देखा है, ये यूपीएससी जेई और एसएससी जेई में ऐसे क्वेश्चन जो है कई बार पूछे गए हैं। तो आपको पता है कि ज़्यादातर वैकेंसी जो निकलती है वो एसएससी जेई में निकलती है और यूपी जेई में निकलती है। तो जो एसएससी जेई और यूपी से संबंध रखते हैं उनके लिए ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी वैसे और भी क्वेश्चन बन सकते हैं एक्सेप्टेबल नॉइज़ के, तो इसका मैं ये करूँगा कि अपने कम्युनिटी सेक्शन में इसको आपको प्रोवाइड कर दूँगा, आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। अगला जो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि separation of fluid flow is cause by, separation of fluid flow is cause by. Fluid का जो फ्लो होता है वो सेपरेट हो जाता है, उसका क्या कारण होता है? उसका ये कारण होता है कि presence of adverse pressure gradient, pressure gradient यही कारण होता है।
तो इसको आप देख लीजिए, ये बाउंड्री लेयर्स की वजह से आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, some factor about pile foundation is given below, find the correct combination. Find the correct combination. तो करेक्ट कॉम्बिनेशन एक एंड तीन ही है यहाँ पर, तो यही एक तीन। अब यहाँ पर देखिए एक हमारे पास डायग्राम दिया गया है, तो डायग्राम से हमें क्वेश्चन को फाइंड आउट करना है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, in given hydrograph the peak या फिर crest segment is indicated by, peak और crest segment is indicated by. यहाँ पर हमारे पास option B P, B C, A B और पी सी दिया गया है। तो यहाँ पर क्रेस्ट और हमें क्या बताना है, पीक सेगमेंट बताना है। तो देखिए हमारे पास जो ए और बी जो होता है, ए और बी जो पॉइंट है, ये राइजिंग, राइजिंग लिम्ब को इंडिकेट करते हैं। A and B rising limb को, लिम्ब को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अगर मैं पूरी जानकारी आपको दूंगा कि ए और बी जो ए स्टार्टिंग पॉइंट होता है एंड बी जो होता है लास्ट वाला पॉइंट होता है, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन बोलते हैं, तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसको हम ऐसा करूँगा कि अपने कम्युनिटी सेक्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप ज़रूर से विजिट करके देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इसके बारे में। अगर हम यहाँ पे बी और सी पॉइंट की बात करेंगे, बी और सी पॉइंट की अगर हम यहाँ पे बात करेंगे तो इसको हम बोलते हैं पीक एंड क्रेस्ट, पीक और क्रेस्ट सेगमेंट हम इसको बोलते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, इसके बारे में हमसे पूछा था। एंड हमारे पास last one C and D जो होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, फॉलिंग लिम्ब, फॉलिंग लिम्ब के नाम से हम इसको जाना जाता है, सी एंड डी। तो एलिमेंट जो होते हैं फ्लड हाइड्रोग्राफ के, उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, ए बी, बी सी और सी डी। तो इन तीनों के नाम मैंने आपको बता दिए हैं कि कौन-कौन से एलिमेंट हैं, इनके नाम क्या है, ए बी का क्या है, सी बी का क्या है, बी सी का क्या है। तो ये सारे नाम मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए इसके ऊपर तो आप हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी जो है प्रोवाइड कर दूंगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the core period of rabi crop is. Rabi crop का जो कोर पीरियड होता है वो कितना होता है? अगर आप राबी क्रॉप की बात करेंगे तो उसका जो क्रॉप कोर पीरियड होता है, कोर पीरियड के बारे में पूछा गया है तो उसका चार हफ्ते का होता है। अगर आप खरीफ की बात करेंगे, खरीफ जो क्रॉप होती है उसकी बात करेंगे तो उसका दो से तीन हफ्तों का होता है, वीक्स का होता है, दो से तीन का खरीफ का होता है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहले आपको कोर वाटरिंग के बारे में भी पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन जो है पूछा गया है। तो कोर वाटरिंग जो होती है, तो first watering is given to the crop when the crop is a few centimetre height.
जब हमारी जो फसल है वो कुछ सेंटीमीटर तक ग्रो होती है तो जब उसको पहली बार पानी दिया जाता है उसको कोर वाटरिंग के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे कोर वैसे गलत लिखा है, सी ओ सॉरी के ओ आर होता है, तो कोर वाटरिंग, तो यहाँ पर ये गलत है, तो इसको थोड़ा सा आप ठीक कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। भाई एक क्वेश्चन जो है वैसे पैलियो इरिगेशन से भी पूछा जाता है, पैलियो इरिगेशन, तो यहाँ से भी क्वेश्चन जो है पूछा जाता है। The first water that is given to the crop before sowing to make the soil wet and easy to work on it. कहने का मीनिंग है कि जो पहला पानी दिया जाता है फसल जो होती है उसको बाने से बोने से पहले, उसको आप प्लाव इरिगेशन के नाम से जान, जाने जा, जानते हैं। तो ये चीज़ भी इम्पोर्टेंट हो जाती है हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इस क्वेश्चन को हम रहने देते हैं क्योंकि ये लेंथी न्यूमेरिकल लग रहा है मुझे, तो इसको रहने देते हैं। ये इसका आंसर वैसे यही होगा। अगला देखिए, when water table rise to the ground level then the ultimate bearing capacity of shallow foundation on sand is reduced to following percentage. तो वही फिफ्टी परसेंट तक रिड्यूस हो ही जाती है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमसे क्या पूछा गया है, स्लेंडरनेस रेशियो के बारे में पूछा गया है, रिवर्सल। तो रिवर्सल के लिए हमने आपको टेंशन के केसेस में बहुत ही पॉइंट जो है वो बताए हुए हैं, तो इम्पोर्टेंट है, 350 ही होता है। वैसे जो क्वेश्चन है स्लेंडरनेस रेशियो से वो कई बार कई क्वेश्चन के लिए पूछा गया है, तो वो भी आपको पता होना ज़रूरी है कि भाई क्या क्या हो सकता है। जैसे देखिए मैक्सिमम स्लेंडरनेस रेशियो हमसे एक बार एग्जाम में लेसिंग बार के लिए भी पूछा गया है। लेसिंग बार जो होती है, लेसिंग बार या फिर लेसिंग मेंबर, लेस, लेसिंग मेंबर के लिए तो वो एक सौ वन फोर्टी फाइव होता है लेसिंग बार के लिए। एक हमारे पास हैंगर बार के लिए भी एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछा गया है, हमसे नहीं, वैसे मैंने कई क्वेश्चन देखे हैं एग्जाम के, तो वहाँ पर हैंगर बार से क्वेश्चन पूछा गया है। या फिर हमारे पास एक सीलिंग फैन की जो रोड होती है उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो हैंगर बार हो या फिर सीलिंग फैन की जो रोड हो, उन सभी के लिए, इन दोनों के लिए जो स्लेंडरनेस रेशियो होता है वो 160 होता है। भाई जो मैं आपको पॉइंट बीच में बताता हूँ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो सारे पॉइंट हम जो है कवर करते हैं, चाहे हाँ कैसा भी हो, तो सारे पॉइंट यहाँ पर कवर हो रहे हैं कि भाई उसके लिए क्या पूछा था, कहाँ पर ये पूछा गया था, तो ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला देखिए, परमिसिबल लिमिट जो होती है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड की, जिसको आप बी ओ डी के नाम से जानते हैं, वाटर में to be supply in house should be in P P M में कितनी होती है?
तो बीओडी की जो डिमांड होती है सेफ ड्रिंकिंग वाटर के लिए वो जीरो ही होती है, बिल्कुल सही बात है, जीरो होती है। भाई परमिसिबल लिमिट जो है यहाँ से आपको पता है कि बहुत क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछे जाते हैं, तो वो भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। अगला देखिए, on national and state highway the speed limit sign on fix some distance ahead from where the speed limit actually start, the distance should be, distance जो होती है वो शुड बी कितनी होनी चाहिए? तो ये जो होता है 120 पर होता है, फिक्स किया जाता है 120 मीटर पर ahead from the speed limit actually start, इतनी होती है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, coefficient of discharge in term of orifice is actually discharge A and idle discharge D is, क्या होगा इस क्वेश्चन के लिए? ए डिवाइड बाय डी, यही होगा हमारे इस क्वेश्चन में आंसर। भाई ऐसा मत सोचना कि यहाँ पर एक न्यूमेरिकल था तो हमने आपको ऐसे तुक्का लगा के आंसर बता दिया है। ये जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन है कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज की। कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इसको सी डी से डिनोट किया जाता है। इसकी जो डेफिनेशन होती है it is the ratio of, या फिर defined as the ratio of actual discharge to the idle discharge. Actual discharge को ए से डिनोट करते हैं और आइडल डिस्चार्ज को डी, डी से आप डिनोट कर सकते हैं। तो it is the ratio of A by D, यही है। ओरिफिस आपको पता है कि एक इंस्ट्रूमेंट होता है, डिवाइस होता है जो मेजर करता है हमारे डिस्चार्ज को। तो ये चीज़ है, बाकी और कोई चीज़ नहीं है। वैसे यहाँ से एक क्वेश्चन जो है एक और बन सकता है कि भाई सीडी जो होता है यानी कि कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज जो होता है उसकी जो वैल्यू होती है वो वेरी करती है कहाँ से कहाँ तक, ये एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो वो वैल्यू वेरी करती है पॉइंट सिक्सटी वन से लेकर पॉइंट सिक्सटी फाइव, ये वैल्यू वेरी करती है। ये देख लीजिए जीरो पॉइंट सिक्सटी वन से लेकर जीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव ये वैल्यू वेरी करती है ओरिफिस के लिए। भाई ये देख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारे हिसाब से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, the rise and fall along the road camber is. Rise and fall जो होता है अलोंग द रोड, उसको आप किस नाम से जानते हैं?
तो उसको आप स्लोप के नाम से जानते हैं। The rise and fall along the road, कहने का मीनिंग यह है if it is gradual rise, gradual light rise जो होता है उसको आप पॉजिटिव ग्रेडियंट के नाम से जानते हैं, यानी कि ग्रेजुअल तरीके से बढ़ रहा है, राइज हो रहा है, ऊपर की तरफ हो रहा है, उसको आप पॉजिटिव ग्रेडियंट के नाम से जानते हैं। या फिर, अ, अगर आपका ग्रेजुअल क्या हो, फॉल हो, तो उसको आप नेगेटिव ग्रेडियंट के नाम से जान सकते हैं। तो स्लोप से ये दो क्वेश्चन और बन सकते हैं। ग्रेजुअल राइज होगा तो उसको पॉजिटिव ग्रेडियंट हम कह सकते हैं, ग्रेजुअल फॉल होगा तो उसको नेगेटिव ग्रेडियंट भी हम कह सकते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है। अगला देखिए, which one of the following section perform better on the ductility criteria. Ductility criteria के ऊपर अंडर रेनफोर्स सेक्शन जो होता है वो बिल्कुल ही सही बैठता है, बहुत ही अच्छी तरह से परफॉर्म करता है। अब यहाँ पर ये आंसर कैसे आया ये भी आपको पता होना चाहिए। तो बिहेवियर जो होता है अंडर रेनफोर्स बीम का वो मोर डक्टाइल होता है, किसके मुकाबले, ओवर रेनफोर्स बीम के मुकाबले, क्योंकि जो अंडर रेनफोर्स बीम होता है उसमें जो आपको फेलियर देखने को मिलता है वो स्टील फेलियर आपको देखने को मिलता है, स्टील फेलियर हमें देखने को मिलता है, क्योंकि हमारा जो अंडर रेनफोर्स बीम होता है जो मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेसेस होता है वो स्टील के, स्टील पर ही सबसे पहले पहुँचता है, क्योंकि स्टील हमने कम प्रोवाइड किया होता है। तो under reinforce beam is the, um, section perform better on the ductility criteria. Option यही इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, अ, Taylor stability chart are based on the total stresses using, तो फ्रिक्शन सर्कल, अ, मेथड, यही हमारा आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, if the, uh, diameter of longitudinal bar of square, uh, column is 16 mm, the diameter of lateral ties should not be less than, किस वैल्यू से कम नहीं होना चाहिए। तो भाई लैटरल टाइज के बारे में मैंने आपको बताया कि क्या होता है, 6 एम एम या फिर एक बटे चार ऑफ the diameter of the bar whichever is greater. तो हमारे पास डायमीटर दिया गया है सोलह बटे चार, सोलह बटे चार, चार चौके सोलह, चार एम एम। तो दोनों में से जो भी ज़्यादा रहेगा छः एम एम या फिर एक बटे चार of the diameter of longitudinal bar. तो हमें पता है कि छः बड़ा है चार छोटा होता है, तो इसलिए क्या आंसर यहाँ पर होना चाहिए, six M M is the correct answer. ये चार गलत है यहाँ पर, ये भूल जाइए इसको आप। बेशक आप अपनी किताब खोल सकते हैं, वहाँ पर क्या दिया है उस हिसाब से आप वैल्यू पुटअप कर, करके आंसर को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये चार नहीं होगा भाई, छः एम एम ही हमारे पास आंसर होगा। तो ये चीज़ आप देख लीजिएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट वन क्वेश्चन क्या बोल रहा है देख लीजिए। सबसे पहले एक काम करते हैं कि हमारी स्क्रीन जो है इसको वाइट कर लेते हैं। हाँ, इस देखिए वाइट स्क्रीन बहुत ही अच्छी है। अब देखिए maximum number of vehicle that can pass a given point on a lane during one hour without creating unreasonable delay is known as. उसको हम प्रैक्टिकल कैपेसिटी के नाम से जानते हैं। प्रैक्टिकल कैपेसिटी, आंसर वन बिल्कुल सही बात है, इसको भी रहने देते हैं। अगला देखिए, the noise pollution which produce pain in the heart, noise pollution that which produce pain in the heart and narrowing of arteries comes under following effect, किस में आता है वो? तो वो साइकोलॉजिकल इफेक्ट में ही आएगा, बिल्कुल सही बात है। अगला देखिए, turbidity in water is due to, turbidity जो होती है पानी में, गंदा गंदा जो होता है पानी, वो किस वजह से होता है? मिट्टी एंड गंद फंद देखिए इसकी वजह से ही होता है, होता है। तो ये ऑर्गेनिक जो पार्टिकल होते हैं उसकी वजह से आपको टर्बिडिटी देखने को मिलती है। और इनऑर्गेनिक, सॉरी इनऑर्गेनिक जो होते हैं, ऑर्गेनिक नहीं होते हैं, इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक भी हो सकते हैं। ऑर्गेनिक में हमारा प्लांट्स, फाइबर वगैरह, एल्गीज वगैरह जो होते हैं वही आते हैं। तो इनऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक दोनों की वजह से ही आपको देखने को मिलते हैं। तो इनऑर्गेनिक में क्ले वगैरह आता है एंड ऑर्गेनिक जो होते हैं उसमें क्या आता है, प्लांट्स वगैरह, टहनियाँ वगैरह आ सकती है, एल्गीज जो होती हैं वो आ सकती है। तो इसको आप देख लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अगला क्या बोल रहा है, the ratio of deflection of free end of cantilever due to concentrated load at one third and two third of the span is, कितना होता है, सात बटे दो या फिर दो बटे सात, या फिर दो बटे सात दिया गया है। अगले देखिए, अकॉर्डिंग टू हमारे I S code classification system the soil can be classified. Soil को अट्ठारह ग्रुप में डिवाइड किया गया है, अट्ठारह ग्रुप में डिवाइड किया गया है। अठारह ग्रुप में ऐसे डिवाइड किया गया है कि भाई आठ ग्रुप जो हैं वो किसके हैं, आठ जो ग्रुप हैं वो कोर्स ग्रेन सॉइल के हैं, नाइन जो ग्रुप हैं वो फाइन ग्रेन सॉइल के हैं एंड सत्रह एंड एक अठारह, एक जो है वो पीट का ग्रुप है, पीट। तो ये देख लीजिए। जैसे कि हम बात करेंगे यहाँ पर, मैं एग्जांपल के लिए आपको बता दूं कि भाई हमारे पास जैसे कि फाइन की अगर आप बात करें, फाइन के ग्रुप हैं जैसे कि low compressibility, medium compressibility, high compressibility, तो ये फाइन में आते हैं। तो ये नौ ग्रुप बनते हैं ऐसे ऐसे। अगला भी इस क्वेश्चन का ये आंसर होगा। अगला देखिए, इसका भी यही होगा। अगला देखिए, if telescope of theodolite can rotate about the horizontal axis in the vertical plane completely then theodolite is term as, उसको आप किस नाम से जानते हैं? ट्रांजिस्ट थियोडोलाइट के नाम से जानते हैं। ट्रांजिस्ट थियोडोलाइट के नाम से हम उसको जानेंगे। अगला देखिए यहाँ पर, from high level water sources the water supply system used is term as gravity system होता है। अगले का यही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, when rain falls as water drops of size कितना है, जीरो पॉइंट पाँच M M, so light in weight to appear as floating in air is term as, उसको आप किस नाम से जानते हैं? रेन, सबसे पहले आपको रेन का साइज पता होना चाहिए। यहाँ पर ड्रिजल, स्नो, ड्यू, रेन, इन सभी के बारे में पता होना चाहिए कि भाई क्या क्या हो सकता है इसके बारे में। सो, अगर मैं यहाँ पे रेन के साइज़ की बात करूँ, रेन जो होती है उसके ड्रॉप्स की बात करूँ, ड्रॉप जो होती है उसकी बूंद जो होती है, तो उसका साइज़ जीरो पॉइंट पाँच से लेकर छः एम एम का होता है। तो यहाँ पे पूछा कि लेस देन जीरो पॉइंट पाँच एम एम, तो रेन का साइज़ तो ये होता है भाई, रेन हमारा आंसर होगा नहीं। तो ड्रिजल के साइज़ की अगर आप बात करेंगे तो वो लेस देन होता है जीरो पॉइंट पाँच एम एम से। तो इट, इसका मतलब ये है कि भाई आंसर बिल्कुल ही सही है, इसको आप ड्रिजल के नाम से जानते हैं। स्नो वगैरह का कोई साइज़ मुझे पता नहीं है एंड ड्यू इसका भी मुझे साइज़ नहीं पता है, तो आप देख सकते हैं। वैसे ये ड्यू के बारे में आपको बता सकता हूँ कि moisture condense in small drops upon cool surface, ठंडे सरफेस में जो मॉइस्चर होता है वो ड्यू ही होता है। अगला देखिए यहाँ पर, intensity of longitudinal stress in cross section of beam at any distance d from the neutral axis is proportional to d के प्रोपोर्शनल होता है।
बिल्कुल सही बात है, डी के ही प्रोपोर्शनल होता है। अभी लेंथी न्यूमेरिकल लग रहा है, इसको भी हम नहीं कर सकते हैं। अगला देखिए, what is the correct sequence of the following metal in the decreasing order of their Poisson ratio. भाई पॉइजन रेशो जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Aluminium, cast iron, steel. Decreasing order में हमें लिखना है कि ए बी सी में सबसे पहले किसका कम होगा फिर किसका ज़्यादा होगा। अगर हम इंजीनियरिंग पर्पज़ के लिए पॉइजन रेशो की बात करेंगे तो वो जीरो से जीरो पॉइंट पाँच होता है, इतना पॉइजन रेशो की वैल्यू होती है। पॉइजन रेशो जो होता है इसको आप म्यू से डिनोट करते हैं। इसका जो डेफिनेशन होती है, it is the ratio of lateral strain to longitudinal strain, ये होती है पॉइजन रेशो की वैल्यू। जो जीरो वैल्यू होती है पॉइजन रेशो की, ये होती है कॉर्क के लिए, एंड जो जीरो पॉइंट पाँच होती है ये होती है हमारे रबड़ के लिए। रबड़ के लिए सबसे ज़्यादा पॉइजन रेशो की वैल्यू होती है, कॉर्क के लिए सबसे कम होती है। अब हमसे पूछा गया कि भाई एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम देखिए S S C J E, H P J में शायद क्वेश्चन पूछा गया था कि कास्ट आयरन से था, मुझे पता याद नहीं आ रहा, मैंने एक बार देखा था। सो एल्यूमिनियम की अगर आप बात करेंगे इसका जीरो पॉइंट तैंतीस होता है पॉइजन रेशो की वैल्यू। अगर आप यहाँ पे कास्ट आयरन की बात करेंगे तो जीरो पॉइंट ट्वेंटी थ्री से लेकर जीरो पॉइंट ट्वेंटी सेवन होती है पॉइजन रेशो की वैल्यू। अगर आप स्टील की बात करेंगे तो स्टील जो होता है उसका जीरो पॉइंट टू एट होती है, ये पॉइजन रेशो की वैल्यू होती है। अब हमारे पास यहाँ पर जो आंसर होना चाहिए ए सी बी, ये आंसर दिया गया है यहाँ पर ए सबसे ज़्यादा एल्यूमिनियम है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में पूछा है, यानी कि सबसे ज़्यादा फिर कम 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 ऐसे होगा ना, तो एल्यूमिनियम बिल्कुल सही बात है, ए ए देखिए, एंड सी का जो दिया गया है स्टील का ट्वेंटी एट बिल्कुल सही बात है, फिर लास्ट में ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सेवन, अगर आप इसको भी लेते हैं तो ट्वेंटी सेवन ये कम ही है, तो बिल्कुल सही बात है भाई, यही है डिक्रीजिंग ऑर्डर में पॉइजन रेशो की वैल्यू। अगला क्वेश्चन देखिए, load carrying capacity of broad pile in sand in compaction to driven pile will be कितनी होती है, दो बटे तीन से लेकर एक बटे दो, यही होती है पाइल के केसेस में। अगला क्या बोल रहा है, for a particular crops during its base period the unit water flowing day and night to irrigate the crop area is, उसको ड्यूटी के नाम से जानते हैं।
भाई यहाँ पर ड्यूटी से आप, आपके, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्रॉप पीरियड क्या होता है, बेस पीरियड क्या होता है, डेल्टा क्या होता है। तो आप हमारे चैनल पर विजिट किया कीजिए डेली, ऐसा नहीं कि वीडियो देखे और चले गए, क्योंकि भाई वहाँ पर आपको एक बुक्स के तौर पर एक आपको फ़ोटो मिल रही है, तो आप फ़ोटो को देखकर जब डेली का कुछ ना कुछ आपको नॉलेज मिल रहा है, डेली का अगर आप एक्स्ट्रा हमारी वीडियो के अलावा दस क्वेश्चन भी अगर आप हमारे कम्युनिटी सेक्शन से देख कर जाते हैं तो वो आपका ही फ़ायदा है। दस क्वेश्चन दस मिनट में आप उस पेज को पढ़ने में लगाते हैं तो आपका ही फ़ायदा है भाई, कुछ ना कुछ नॉलेज आपको ज़रूर मिलेगा। अगला देखिए, web crippling generally occur at a point where. Web crippling जो होती है वो आपको देखने को मिलती है कहाँ पर? जहाँ पर हमारा कंसंट्रेटेड लोड लगता है। ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, which one of the following option is true for combined system of sewerage system? Which one of the following option is true for combination sorry combined system of sewerage system के लिए कौन सा ट्रू है? तो वो होता है सीवेज एंड रेन वाटर वाला ऑप्शन, ये वाला फर्स्ट, ये सेकंड वाला गलत है। सीवेज एंड रेन वाटर वाला बिल्कुल ही सही आंसर होगा यहाँ पर। अगला देखिए, the displacement method is also refer to as which one of the following. Displacement method जो होता है उसके बारे में यहाँ पे पूछा गया है, तो स्लोप, स्लोप डिफ्लेक्शन मेथड यही बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा है, the ratio of immediate settlement of rigid footing to the maximum settlement of equal flexible footing will be. Ratio पूछा गया है इन दोनों का, फ्लेक्सिबल फुटिंग will be, क्या आंसर रहेगा यहाँ पर? तो यहाँ पर हमारे पास रिजिड फुटिंग के लिए पूछा गया है कि भाई इन्फ्लुएंस फैक्टर कितना होता है। तो इन्फ्लुएंस फैक्टर जो होता है फ्लेक्सिबल फुटिंग के लिए, फिर पहले यहाँ पे रिजिड फुटिंग के लिए देख लेते हैं। रिजिड फुटिंग के लिए 0.8 होता है एंड फ्लेक्सिबल के लिए 1 होता है। तो इन दोनों का रेशियो पूछा गया है तो 0.8 डिवाइड बाय 1, तो ये आएगा हमारे पास 0.8, 0.8 हमारे पास यहाँ पे आंसर बिल्कुल सही है, देख लीजिए बिल्कुल सही है। अगले देखिए, what is the flexural strength of M twenty five concrete grade, कितना होता है? फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है एम ट्वेंटी फाइव के लिए वो कितनी होती है? फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ जो होती है zero point seven under root F C K, F C K twenty five है हमारे पास, रूट करके पाँच आएगा, पैंतीस तीन पैंतीस एम फाइव, ये हमारे पास आंसर आ गया।
इस, इसका भी आंसर यही होगा। अगले देखिए, increase in traffic volume due to increase in transport vehicle is known as, उसको जनरेटेड ट्रैफिक ग्रोथ हम बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए, if a constant section beam is subjected to uniform bending moment throughout its it bend as it bend at bend as circular arc की तरह वो बेंड, बेंड होगा। अगला क्या बोल रहा था, ratio of tensile stress develop in wall of boiler in the circumferential direction to the tensile stress in a axial direction में, तो वो दो ही होता है इन दोनों का रेशो। तो पढ़ सकते हैं आप यहाँ पर हमारा, और, अ, इंटरसेक्शन मेथड ही होगा आंसर। अगला जो है इसका भी आंसर यही होगा। अगला क्या बोल रहा है यहाँ पर, स्टिफनर के बारे में से हमसे पूछ रहा है, स्टिफनेस के बारे में। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, 180 टी ही होता है। भाई यहाँ पे स्टिफनर जो होते हैं वहाँ से, अ, बहुत ही सारे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर स्पेसिंग के बारे में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई मिनिमम स्पेसिंग जो होती है वो कितनी होती है, मैक्सिमम कितनी होती है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई, भाई आप वर्टिकल स्टिफनर यूज कर रहे हैं तो मिनिमम स्पेसिंग जो होती है वो 0.33 डी होती है। वर्टिकल स्टिफनर अगर आप यूज करें तो मैक्सिमम स्पेसिंग जो होती है वो कितनी होती है, तो 1.5 डी होती है। दोनों को आप याद कर लीजिए। अगला देखिए, the air pollution which describe as disease of wealth is term as, तो वो कौन सा होता है, pollution due to transportation. Next देखिए, anchorage value of hook is assume 4 times the diameter of bar if the angle of bend is, 4 गुना है, 4 डाया है, 4 टाइम्स, 4 गुना या फिर 4 गुना ऑफ डायमीटर ऑफ बार, तो 45 डिग्री का बेंड जो है वो बनता है, एंगल बनता है। ये हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं। अगले देखिए, solid waste treatment by pyrolysis refer to, solid waste जो होती है वो heating of absence of air, heating in absence of air, हवा जो है वो प्रेजेंट नहीं है तो आप हीट करते हैं तो सॉलिड वेस्ट ट्रीटमेंट वही रिफर करती है।
अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, how much increase in pressure will be if the uniform surcharge of 120 kilo newton per metre square का है is placed on the backfill with theta 30 degree का। भाई ये क्वेश्चन भी हम सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन <clears throat> स्क्रीन पर नज़र नहीं आएगा, कैसे करेंगे ये क्वेश्चन। आप एक्टिव अर्थ प्रेशर जो होता है उसके अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर सकते हैं। अगला देखिए, the bacteria which survive on oxygen और oxygen dissolve in water are known as, तो उसको आप किस नाम से जानते हैं? Aerobic bacteria. द द एक ऐसा bacteria that grow in presence of oxygen, भाई सर्वाइव या फिर ग्रो, ग्रो हो रहा है, बढ़ रहा है या फिर जीवित रह रहा है प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की उपस्थिति में वो ग्रोथ कर रहा है या फिर जीवित हो रहा है, उसको एरोबिक बैक्टीरिया के नाम से जानते हैं। अगर आप एरोबिक का एग्जाम्पल की बात करेंगे कि भाई इसका कौन वो बैक्टीरिया होता है, तो वो होता है नोकोकार्डिया, नोकार्डिया। नोकार्डिया एक बैक्टीरिया होता है एंड होता है बेसिलस। ये दो बैक्टीरिया होते हैं जो कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जीवित होते हैं, यानी कि उनको जीने के लिए भी ऑक्सीजन जरूरी है। तो देख लीजिए <clears throat> ये इम्पोर्टेंट हो जाता है हमारे। अब देखिए यहाँ पर दो तीन पॉइंट और हैं, जैसे कि एन एरोबिक होता है एक, ये ऑक्सीजन के बिना भी जीवित हो रह सकते हैं, in the absence of oxygen, oxygen के बिना भी ये जीवित रह सकते हैं, इनके जीवित। तो इनका अगर एग्जाम्पल की बात करेंगे तो ई कॉली, ई कॉली, ई कॉली ये बिना ऑक्सीजन के भी जीवित रह सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। एक हमारे होता है फैकुलेटिव बैक्टीरिया, ये फैकुलेटिव बैक्टीरिया, फैकुलेटिव की अगर आप बात करेंगे <clears throat> तो ये दोनों कंडीशन में जीवित सर्वाइव कर सकते हैं, ऑक्सीजन के बिना भी ऑक्सीजन के साथ भी। तो इसका मुझे एग्जांपल तो नहीं पता है, आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि भाई वो कौन सा बैक्टीरिया होता है।
Maximum depth of foundation according to Rankine formula will be, maximum depth जो होती है फाउंडेशन की कितनी होती है भाई? हमारे पास क्यू गिवन है, ये भी गिवन है, थीटा भी गिवन है, कितनी होती है रैंकाइन के अकॉर्डिंग? एक मीटर ही होती है भाई। अगर आप ये सारी वैल्यू पुटअप करेंगे तब जाकर आप डेप्थ ऑफ फाउंडेशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। रैंकाइन के अकॉर्डिंग आप one plus sine theta over one minus sine theta, इस तरह से आप का स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। अगला देखिए, waste item that is usually not recycled, तो वो वेजिटेबल वेस्ट ही होता है। अगला देखिए, a solid cube is subjected to equal normal forces on all its faces, volumetric strain will be how many times of linear strain, तो थ्री टाइम्स होता है, तीन गुना होता है। अगला देखिए, which one of the following is use to kill the pathogenic, pathogenic के लिए कौन सी प्रोसेस जो होती है वो आप पैथोजेनिक बैक्टीरिया को मार देती है, तो वो होती है क्लोरिनेशन। पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो होते हैं वो मारे जा सकते हैं बाय क्लोरीन्स के द्वारा, क्लोराइन के द्वारा। तो इसके द्वारा पैथोजेनिक बैक्टीरिया जो होते हैं वो मारे जा सकते हैं। Water chlorination is the process of adding chlorine और तो इससे आप पैथोजेनिक बैक्टीरिया को मार सकते हैं, कुछ हद तक मार सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या बोल रहा था, soil form by weathering action on rock and remain at the place of formation. भाई रेजिडुअल सॉइल होते हैं, रेजिडुअल सॉइल ही होते हैं। Bentonite is the example of residual soil. Bentonite ये उदाहरण है रेजिडुअल सॉइल का। अब ट्रांसपोर्टर में आपको पता है कि तीन चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। तो रिवर सैंड आ जाता है हमारे पास, वहाँ पर लेक से पैदा किया हुआ, समुंदर से पैदा किया हुआ, एओलियन सॉइल भी आता है, ग्लेशियर, कोलुवियल, तो बहुत सारे एग्जाम्पल हैं उसके अकॉर्डिंग, ट्रांसपोर्टर के अकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट देखिए, if P and D are the pitch and gross diameter of rivet, efficiency जो होती है रिवेट की, that is efficiency of rivet is, efficiency को आप एन से डिनोट कर सकते हैं। एफिशिएंसी जो होती है P minus D over P, ये होती है efficiency, P minus D over P ये होती है।
तो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। पी आपको पता है कि क्या होती है, पिच होती है, डी क्या होता है, डायमीटर ऑफ रिवेट यानी कि ग्रोस डायमीटर। तो ये देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे सिंपल सपोर्टेड के बारे में पूछा गया है, तो इसका आपको पता है कि बेंडिंग मोमेंट कितना होता है, W square over divide by eight. ये हमने अभी स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन को बताया था आपको। अगला देखिए, the following assumption is not made for the friction circle method of slope stability के लिए, तो यही हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन में। अगला क्या बोल रहा है, the plastic moment capacity of propeller cantilever shown below is MP, what is the value of collapse load. तो ये एक लेंथी न्यूमेरिकल हम इसको बोल सकते हैं, लेकिन इसकी वैल्यू आपको पता होनी ज़रूरी है कि भाई ये इसकी वैल्यू होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, meaning of effective earth pressure coefficient K A is, क्या होता है, इफेक्टिव स्ट्रेसेस होता है। तो चाहे हमारे पास एक्टिव अर्थ प्रेशर हो या फिर पैसिव अर्थ प्रेशर हो, दोनों का मीनिंग यही होता है, इफेक्टिव स्ट्रेसेस ही होता है। चाहे हमारे पास एक्टिव अर्थ प्रेशर हो या फिर पैसिव अर्थ प्रेशर हो, तो it is the ratio of horizontal and vertical principal effective stresses. एक में क्या होता है कि रिटेनिंग वॉल जो होती है moves away from the retain soil, moves away यानी कि दूर जाती है एक्टिव अर्थ प्रेशर में, जो बैक फील होता है रिटेनिंग वॉल में उससे दूर जाती है। तो एक में क्या होता है, retaining walls force against a soil mass, एक में ये होता है। तो ये दोनों इफेक्टिव स्ट्रेसेस ही हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाते हैं। अगला क्या बोल रहा था, gases produced by landfill primarily comprises of methane and carbon dioxide होती है। अगला देखिए यहाँ पे consider the following strength of concrete, क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन में, तो सी डी बी ए ये आंसर रहेगा सेकंड वाला, इंक्रीजिंग ऑर्डर के लिए थर्ड आंसर है हमारा। अगला क्वेश्चन देखिए, the ratio of depth of the parabolic and rectangular portion block at a limiting state of collapse of a singly reinforced section is चार रेशो तीन होता है, चार रेशो तीन। अगला क्वेश्चन देखिए, हम दो ही क्वेश्चन करेंगे, 80 तक करेंगे, 75 बोला था। The how much how the sorry the much failure in foundation layer of flexible load is known as, बेस कोर्स फेलियर हम उसको बोलते हैं। नेक्स्ट देखते हैं diagram which contain all three ingredient of a wet soil is term as, उसको थ्री फेस डायग्राम बोलते हैं। आपको पता है कि थ्री फेस डायग्राम ही होता है वेट सॉइल के लिए। सो, ये थे हमारा फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट हमारे पास नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।